डिजाइन बनाने के लिए हमने सूट की कटिंग पहले से ही कर लिया है गले की कटिंग हम बाद में करेंगे आपको भी अपने मेजरमेंट के कोडिंग सूट की कटिंग कर लेनी है इसके बाद हम स्टेंटर में एक मार्क करेंगे इसके बाद हम बकरम पेपर लेंगे और उसे हम अच्छे से सूट में लगा लेंगे जितनी दूर तक आपको गले के डिजाइन बनानी है उतनी दूर तक हम बकरम पेपर को अच्छे से लगा लेंगे यहां मैंने बकरम पेपर की लंबाई 14 इंच चकी है तो बकरम पेपर को हमने अच्छे से गले पे लगा लिया है इसकी बाद यह जो एक्स्रा बकरम पेपर है इसकी हम कटिंग कर लेंगे कि बाद हम गले की कटिंग करेंगे गले की चोड़ाई हमने तीन इंच रखी है गले के लंबाई हमने 6 इंच रखी है अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे तो गले की कटिंग हमारी हो चुकी है अब हम इसमें डिजाइन ड्रॉ करेंगे जो भी डिजाइन हमें अपने गले पे बनानी है उसको हम यहाँ पे पहले ड्रॉ कर लेंगे तो ये देखिए हमने गले पे डिजाइन ट्रोक कर लिया है अब हम इसे इस तरह से पलट लेंगे ताकि डिजाइन जो है वो इसके दूस्टरे साइट में भी आ जाए तो ये देखिए डिजाइन दूस्टरे साइट में भी आ चुका है अब हम इसे इस तरह से डाग कर लेंगे ताकि वाला लेंगे और इस तरह से गले की उपर रखते हुए उस पार सिलाई चला लेंगे अब हम यहां से धागी को और लेस को कट कर देंगे इसके बाद हम इस साइड में हाथों से लेस पार सिलाई लगा लेंगे तो सिलाई हमने लगा ली है अब हम इसके बाद हम एक गोल्डन कर लर का लैस लेंगे और उसे इस तरह से हाप इंच की गैपिंग देते वे लगा लेंगे यह जो हमने हाप इंच की गैपिंग छोड़ी है यह सिलाई में दब जाएगी झाल जाएगी अब हम यहां से धागे को कट कर देंगे और एक्स्ट्रा लैस की भी हम कटिंग कर लेंगे इसके बाद हम इसमें एक और सिलाई लगाएंगे ताकि लैस हमारा अच्छे से फिक्स हो जाए अब हम यहां से धागे को कट कर देंगे इसके बाद हम फिर से लैस लेंगे और इस तरह से रखते हुए इस पर हम सिलाई लगा लेंगे अब हम यहां से धागे को कट कर देंगे और एक्स्टा लैस की भी कटिंग कर लेंगे शाथ ही हम इसमें एक और सिलाई लगाएंगे टाकि लैस हमारी अच्छे से फिक्स हो जाए यह सिलाई भी हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अब हम यहां से धागे को कट कर देंगे इसके बाद हम इस तरह से सेंटर में मोती अटेच कर लेंगे इसके बाद हम इस तरह से ग्लू की साहिता से इसमें स्टोन लगा लेंगे इसके बाद हम इस तरह से इसे पूरे गले पे लगा लेंगे तो मारा डिजाइन कम्प्लीट हो चुका है और इसका लोग कुछ इस तरीके से आएगा